पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि अगर आप कैंसिलेशन अपना कराना चाहते हैं gst का तो वो कैसे करा सकते हैं, उसके टाइप्स के बारे में मैंने डिस्कस किया था। उस टाइप्स में आपका एक पॉइंट और आता है कि आप सेल्फ से ना कैंसिलेशन करा के दूसरे से कैसे कैंसिलेशन करा सकते हैं। यहाँ पे दूसरे का मतलब कोई दूसरा व्यक्ति नहीं है, असेसिंग ऑफिसर है। असेसिंग ऑफिसर आपका खुद से कैंसिलेशन के लिए कैसे आपको बोल सकते हैं, उसके लिए ये वीडियो है। इस वीडियो को एंड तक देखें तभी आपको समझ में आएगी कि असेसिंग ऑफिसर आपके gst को कैंसिलेशन के लिए कैसे नोटिस भेज सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो जरूर देखें जिससे कि आपको cancellation of GST registration है वो थोड़ा सा टॉपिक जो है क्रिटिकल है वो समझ में आ जाएगा। मैंने इस वीडियो में बहुत ही कोशिश करी है कि इस टॉपिक को बहुत ही आ, मतलब आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूं। सो मैं कंटिन्यू करता हूं। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Tax4wealth. मैं रंजन आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने सेम टॉपिक के साथ। आप कह सकते हैं इसे ये सेकंड पार्ट है उसका, cancellation of GST registration का। दोस्तों, पहले वीडियो में मैंने आपसे बात करी थी कि आप सेल्फ से अगर आप कैंसिलेशन कराते हैं तो उसके कुछ तीन बेसिक पॉइंट्स हैं जो आपको फॉलो करने होंगे। प्रोसीजर हालांकि मैंने नहीं बताया था क्योंकि वो उसके लिए अलग एक वीडियो आएगी, कुछ इस वीडियो के ही सीरीज में बाद में आएगी कि कैंसिलेशन आप प्रोसीजर कैसे फॉलो कर सकते हैं। बस मैंने आपको बेसिक टर्म्स समझाए थे कि अगर आप इस क्राइटेरिया में आ रहे हैं तो खुद से आप कैंसिलेशन के लिए डाल सकते हैं। उसमें तीन पॉइंट्स थे। एक पॉइंट तो आपका ये था कि अगर आपका बिजनेस बंद हो गया हो, दूसरा अगर आपने बिजनेस को सेल आउट कर दिया हो या फिर टेक ओवर हो गया हो बिजनेस का, तीसरा आप माइग्रेटेड हैं और आपके सप्लाई को या तो एग्जेम्प्ट कर दिया गया है और या फिर आपकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस नहीं हो रही है। ये तीन पॉइंट्स थे। इसको मैंने पूरे डिस्क्राइब में समझाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो उस वीडियो को जरूर देखें। आज मैं कंटिन्यू करूंगा कि ऑफिसर आपका कैंसिलेशन कैसे करा सकते हैं। दोस्तों, gst में ये बहुत ही मेन पॉइंट है कि ऑफिसर कैंसिलेशन आपका खुद से कर सकते हैं। उसके कुछ मैं कहूंगा अराउंड पांच बेसिक पॉइंट्स हैं, अगर आप उसके अंदर आते हैं तो आपका gst कैंसिल हो सकता है। पहला जो पॉइंट है कि आपने प्रोविजंस में कोई फॉल्ट की है, मींस सी जी एस टी एक्ट जो है या आई जी एस टी एक्ट जहां फॉलो होता है या जो भी मतलब प्रॉपर जो गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स का जो एक्ट है उसके किसी भी प्रोविजन में आपने फॉल्ट किया है तो आपका gst कैंसिल हो सकता है।
सेकंड पॉइंट, आप एक Composition टैक्स पेयर हैं और आपने लास्ट थ्री कंसेक्यूटिव रिटर्न्स नहीं भरी है। कंसेक्यूटिव मैं ये बोलना चाहूँगा कि अगर आप क्वार्टरली भरते हैं तो क्वार्टरली रिटर्न्स आपने नहीं भरी है, अगर आप मंथली रिटर्न भरते हैं तो मंथली में आपने रिटर्न नहीं करी है। जैसा भी एप्लीकेबिलिटी आपके ऊपर है, और नए फॉर्म्स में तो वो हालांकि चेंज हो जाएगा। सो, जैसी भी एप्लीकेबिलिटी आपके ऊपर होती है Composition स्कीम में, वो कंपोजिशन की आपने कंसेक्यूटिव रिटर्न्स, तीन कंसेक्यूटिव रिटर्न्स आपने नहीं करी है तो आपका gst खतरे में पड़ सकता है। तीसरा पॉइंट, अगर आप नॉर्मल टैक्स पेयर हैं और आपने last six consecutive returns, means आपको इससे जस्ट डबल रिटर्न्स दी जा रही है कि छह कंसेक्यूटिव रिटर्न्स अगर आपने नहीं की है तो gst आपका कैंसिल हो सकता है। चौथा पॉइंट मैं आपसे बात करूंगा कि अगर आपने फ्रॉड के लिए gst अप्लाई करा था, अगर आपने gst इसलिए लिया था कि मैं कुछ ऐसी स्टेटमेंट कर दूं, ऐसी कुछ आ, बोलते हैं विलफुल मिस स्टेटमेंट बोलते हैं उसे, अगर वो चीज़ें करने के लिए आपने gst लिया था तो आपका gst कैंसिल हो सकता है। इसके लिए प्रॉपर एक इन्वेस्टिगेशन होती है जो कि असेसिंग ऑफिसर करता है। अगर उसे ये यकीन होता है कि आपका gst कैंसिल होने लायक है तो वो gst आपका कैंसिल कर देता है। लास्ट और सबसे आ, बोलते हैं ना जिसे last but not the least, last point जो आपका आता है वो ये है कि अगर आपने वॉलंटरी बेस पे रजिस्ट्रेशन लिया था, आपके ऊपर लाइबिलिटी कोई नहीं थी, आपका बिजनेस लाइबल नहीं हो रहा था, थ्रेशोल्ड लिमिट कोई क्रॉस नहीं हो रही थी, ना आपको कंपोजिशन में जाने के लिए कुछ था, बट फिर भी आपने gst में रजिस्ट्रेशन लिया gst में, तो आप आ, मतलब with in six month business आपने स्टार्ट नहीं किया, मीन्स रिटर्न्स नहीं करी। gst को तो तभी मालूम पड़ेगा जब आप बिजनेस के रिटर्न्स भरोगे, तो आप उसे लगेगा कि हाँ आपने बिजनेस स्टार्ट कर दिया है। तो उस डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन से, मतलब जिस दिन से आपने रजिस्ट्रेशन लिया है gst में, उस दिन से सिक्स मंथ अगर आपने छः महीने में कोई रिटर्न नहीं भरी है तो मींस gst तो आपको यही सपोज करेगा कि बिजनेस आपका स्टार्ट हुआ ही नहीं, उस केस में भी आपका gst कैंसिल हो सकता है। दोस्तों मैं जल्दी से इस पांचों पॉइंट्स को समअप करूंगा। पहला पॉइंट्स मैंने आपको बताया था कि अगर आपने प्रोविजन में कोई फॉल्ट किया है। दूसरा पॉइंट, आप Composition टैक्स पेयर हैं और आपने थ्री कंसेक्यूटिव रिटर्न्स अपनी नहीं भरी है। तीसरा पॉइंट, अगर आप नॉर्मल टैक्स पेयर हैं और आपने सिक्स मतलब छह कंसेक्यूटिव रिटर्न्स आपने नहीं भरी है। चौथा पॉइंट आपको मैं ये बता रहा था कि अगर आपने फॉल्ट किया है, मींस फॉल्ट फ्रॉड करने के लिए ही, फ्रॉड दोस्तों बहुत छोटा वर्ड नहीं है, इसे मैं इजीली ऐसे डिस्क्राइब नहीं कर सकता। इसके लिए फ्रॉड gst में क्या क्या हो सकते हैं वो एक अलग ही वीडियो में आपको बनाऊंगा, उसमें आपको डिस्क्राइब करूंगा कि gst में फ्रॉड किस तरीके से हो सकते हैं।
तो अभी के लिए आप इतना समझिए कि कोई ऐसा काम किया है जो gst लॉ के हिसाब से परमिट नहीं है। चौथा पॉइंट आपका ये हो गया। और लास्ट पॉइंट जो मैंने आपको बताया कि अगर आपने वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन लिया है but within six months of registration आपने अभी तक एक भी रिटर्न नहीं करी है तो आपका gst कैंसिल हो सकता है। दोस्तों आप लोग के मन में ये भी ख्याल हो रहा आ रहा होगा कि क्या मेरा रजिस्ट्रेशन तुरंत कैंसिल हो जाएगा, इमीडिएट इफेक्ट से कैंसिल हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल नहीं है ऐसा। उसके लिए एक प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो होता है जिसमें आपको सो कॉज नोटिस आता है, नोटिस आता है, सो कॉज नोटिस आता है, उसके बाद आपको मतलब मींस कहने का मतलब है कि आपको प्रॉपर हियरिंग का टाइम मिलता है। गवर्नमेंट आपको जो असेसिंग ऑफिसर आपका है वो आपको पहले नोटिस इशू करेगा कि आपकी ये फॉल्ट है, इस वजह से आपका gst कैंसिल हो रहा है। आपको उस पर रिप्लाई देना होता है, उसका प्रोसीजर होता है कि, कि हर नोटिस, हर शो कॉज नोटिस का कैसे रिप्लाई देना है, वो सारी डिटेल्स मैं आपको इसी वीडियो की सीरीज में ही बताऊंगा। बट ये है, इसमें बिल्कुल इतना ना घबराएं कि अगर आपने पांचों में से क्राइटेरिया में आप किसी में भी अगर आ रहे हैं तो आपका gst तुरंत कैंसिल हो जाएगा। हाँ, इफेक्ट ये हो सकता है कि अगर एट लास्ट आप असेसिंग ऑफिसर को सेटिस्फाई नहीं कर पाते हैं तो जिस दिन नोटिस आया था उसी दिन से कैंसिलेशन हो जाएगा, ये जरूर है। बट आप कोशिश तो यही करेंगे हद से हद कि मैं उसे सेटिस्फाई कर लूँ। फ्रॉड केस को मैं अलग रखता हूं, बिल्कुल ही जो आ, ऐसा है जो नेग्लिजिबल है, मींस जिसे सेटिस्फाई करने लायक ही नहीं है, तो उनका तो कैंसिलेशन होना ही होना है। बट अगर आप ट्रू हैं अपने बिजनेस के लिए और अपने देश के लिए अगर आप ट्रू हैं, अपने गवर्नमेंट से आप छेड़छाड़ नहीं करते, मींस ऐसा कोई गलत काम नहीं करते जिससे कि आप फ्रॉड में इन्वॉल्व हों, तो आपका gst ऐसे ईजिली कैंसिल नहीं होगा। गवर्नमेंट आपको प्रॉपर टाइम देती है। इस वीडियो में मैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए इस वीडियो को समाप्त करूंगा और इसी के जस्ट बाद मैं वीडियो एक बनाने वाला हूं जिसमें मैं आपको प्रोसीजर के बारे में बताऊंगा। इससे पहले वाली भी वीडियो भी जरूर देखें। इस वीडियो में भी मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये gst की सीरीज कैसी लग रही है। अगर आपको कोई डाउट होता है कैंसिलेशन से रिलेटेड, कैंसिलेशन में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो उस डाउट को मैं जल्दी से जल्दी क्लियर करना चाहूंगा। Tax4wealth अब Amazon Fire T V पे, एंड्रॉयड टीवी पे और एप्पल टीवी पे मौजूद है। प्ले स्टोर पे भी इसका ऐप है। फॉलो करने के लिए आप फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। लाइक, कमेंट, शेयर करें और सब्सक्राइब करें जरूर। Thanks.